यार देखो, हम सबको पता है Marine का अभी क्या हाल है one piece में, हर कोई इनसे दुश्मनी लेके रखा है और आकाइनो जो है क्या करेगा उस बात का हमें बिल्कुल भी नहीं पता। लेकिन हम आज के वीडियो में बात करेंगे Marine के future के बारे में। मैं इस वीडियो में फाइनल वॉर के बाद की बात करूंगा, ना कि अभी करंट में जो चीज होगा उसकी बात करूंगा, because हम सबको पता है फाइनल वॉर जब होगा इस बार जॉय बॉय वाला साइड ही जीतेगा और वर्ल्ड गवर्नमेंट जो है हटने वाली है। ये सारी चीजें जो है होंगी, one piece खोज लिया जाएगा, रेड लाइन हट चुका होगा, ये सारी चीजें होंगी। लेकिन क्या उन सब के बाद एंड में Marine बची रहेगी या फिर Marine जैसा कुछ होगा भी कि नहीं, इस बात का भी पता नहीं होगा किसी को। इस बारे में आज हम लोग बात करेंगे। अब देखो, ज्यादातर one piece फैन ना बेवजह Marine को हेट करते हैं। रीजन सिंपल है, Marine फोर्ड आर्क में जो चीजें हुई हैं, प्लस वो लोग सेलेस्टियल ड्रैगन को प्रोटेक्ट करते हैं, ये सारी चीजें जो चूतियापंती होती रहती हैं और इन्हीं के वजह से जो है हेट करते हैं। और सबसे ज्यादा तो यार हेट करने का रीजन सामने निकल के आता है वो है आकाइनो के वजह से, because आकाइनो is like भाई पायरेट से तो सख्त नफरत करता है बंदा, एक सेकंड भी नहीं सोचता किसी को सजा देने के लिए। अगर वो दोषी है उड़ा दो साले को। पर ना तुम्हें कुछ चीजें समझनी पड़ेंगी Marine के बारे में। एक टाइम के लिए तुम one piece के वर्ल्ड को हमारे खुद के रियल वर्ल्ड से जोड़ के देखो, समझ में आएगा। Marine को किसी कंट्री का आर्मी समझो और जो वर्ल्ड गवर्नमेंट है उस कंट्री की सरकार। अब जिसका सरकार रहेगा, जिसकी सत्ता रहेगी, भाई आर्मी तो उसी के अंडर ना आएगी। हाँ, हम लोग का इंडिया में क्या होता है भाई, वो देश को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन कुछ कंट्रीज में ऐसा होता है कि भाई तानाशाह लोग चलाते हैं, होता है ना। अब अगर उनकी सरकारें अगर कहेगी कि आम जनता को मार दो, तो भाई वो आर्मी वाले ऑर्डर के रूप में मानेंगे उस चीज को। और इसी तरह से कहीं ना कहीं पे one piece का वर्ल्ड भी चलता है और कुछ ज्यादा ही हद तरीके से चलता है। Because तुम सेवनडी में देखो जो चीजें हुई थी उसके बाद जो है किजारू आया था, प्लस जो अभी one piece की जो वर्ल्ड गवर्नमेंट है ये लोग उसी तानाशाह सरकार की तरह ही है जो अपने प्रजा के ऊपर अत्याचार करते हैं। प्लस वो लोग नहीं चाहते हैं कि वॉइड सेंचुरी का इतिहास सामने निकल करके आए, और वॉइड सेंचुरी बोल के कोई चीज है, कोई हिस्ट्री है बोल के भी तक लोगों को नहीं पता है। Marine के हिसाब से, सेलेस्टियल ड्रैगन्स के हिसाब से, वर्ल्ड नोबल्स के हिसाब से सबसे ज्यादा ऊपर जो है आता है ये पांच बुढ़े, जिन्हें गोरोसे कहा जाता है, इंग्लिश में फाइव एल्डर्स बोलते हैं। लेकिन सिर्फ इन पांच बुढ़ों को ही पता है कि इनके ऊपर भी कोई है जो उस किंग ऑफ द वर्ल्ड के गद्दी में बैठता है या फिर बैठती है इमसामा, और उसी के मर्जी से ही ये सब काम करते हैं। इमसामा जो है ये पांच बुढ़ों को ऑर्डर देती है, उसके बाद ये पांच बुढ़े एज ए वर्ल्ड गवर्नमेंट खुद को रिप्रेजेंट करने वाले ये लोग जो है बाकियों को ऑर्डर देते हैं, Marine को ऑर्डर देती है, अगर उस आइलैंड को उड़ाना है जाओ साला उड़ा दो। ये लोग उसके आगे सर झुकाते हैं, एक सेकंड के लिए भी नहीं सोचते हैं, कोई भी तू तू मैं मैं नहीं करते हैं भाई, सीधा बोल दिया मतलब हम कर देंगे। और यही सेम कॉन्सेप्ट चलता है सीपी जीरो के साथ भी। हाँ, Marine की तरफ से स्मोकर और फुजितोरा जैसे कैरेक्टर्स निकल के आते हैं जो लोग वर्ल्ड गवर्नमेंट के डिसीजंस पे भी सवाल उठाते हैं। जैसे कि भाई वो वॉरलॉर्ड सिस्टम तुम ही देख लो, वो जो है वर्ल्ड गवर्नमेंट ने बनाया था, लेकिन उसके वजह से क्या क्या हुआ था बाद में फिर यार रेवरी की मदद से उसको हटा दिया गया, जो कि बहुत अच्छा हुआ, लेकिन अब सेराफिम आ चुके हैं। प्लस Marine उनके साथ ही है। और सीपी जीरो में से जो रॉब लूचे उसने एक बार कहा था कि सेलेस्टियल ड्रैगन ने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है, वो यहाँ के भगवान है, वो जो चाहे वो कर सकते हैं। मतलब ये कि भाई यहाँ के लोगों को तो असली हिस्ट्री ही नहीं पता है, और ये चीज Marine के साथ भी हो सकता है, मरीन्स को इसके बारे में पता नहीं है। अब देखो बहुत ज्यादा थ्योरीज ये निकल के आते हैं कि भाई सेनगोकू को one piece में क्या है इस बारे में पता होगा, फ्लीट एडमिरल को पता होता होगा, कॉन्ग को पता होता होगा। मेरे हिसाब से इन लोगों को पूरा नॉलेज नहीं है इनको, हाँ हिस्ट्री के बारे में कुछ ना कुछ मालूम होगा, लेकिन ये कहते नहीं है। प्लस इनका फर्ज, जो इनका जो ड्यूटी है वो भी सामने निकल के आ जाता है, जिस वजह से ये लोग जो है मजबूरन तौर पे, गार्प तो देखो सीधे तौर पे मुंह पे बक देता है, उसको घंटा फर्क नहीं पड़ता कोई कुछ भी कहे, और उसको पसंद नहीं है सेलेस्टियल ड्रैगन की चमचागिरी करना, इस वजह से वो खुद को प्रमोट नहीं करता। आओकी जी ने भी Marine छोड़ दिया, लेकिन बहुत ज्यादा थ्योरीज ये निकल के आते हैं कि वो एक अंडरकवर एजेंट है, जो कुछ भी है, लेकिन वो भी थोड़ा अलग टाइप से सोचता है, उसको भी पसंद नहीं है ये चीजें हमें देखने को मिलती है। और रहा बात कूबी का, तो भाई देखो कूबी ज्यादा कुछ है नहीं, इसका ज्यादा कुछ औहदा वगैरह है नहीं, तो इसका जो कुछ भी बोलना होगा यार वो कुछ भाव नहीं दिया जाएगा। बट एट द एंड जब फाइनल वॉर होगा उसमें जो है जब ये सारी चीजें जो है रिवील की जाएंगी, सबको पता चलेगा और वर्ल्ड गवर्नमेंट जो अभी की है वो पूरी हट जाएगी, तो क्या उसके बाद Marine रहेगी? तो मेरे हिसाब से Marine रहेगी, लेकिन जिस तरह से आज की Marine है वैसी नहीं रहेगी, ये पूरी तरह से चेंज हो चुकी होगी। हो सकता है उस वक्त फ्लीट एडमिरल आओकीजी बन जाए, because आओकीजी का जस्टिस सिस्टम थोड़ा अलग है, वो सोच समझ के डिसीजन लेने वालों बंदों में से आता है। या फिर हो सकता है फुजितोरा ही बन जाए, लेकिन मुझे जहां तक लगता है आओकीजी ही बनेगा। रहा बात गार्प का, तो गार्प हो सकता है कमांडर बने अगर वो रिटायर नहीं होता है तो, लेकिन हो सकता है उसको बाद में इंटरेस्ट ही हट जाए कि मेरे को कुछ नहीं बनना है, मैं अब मस्त सेनगोकू के साथ घूमूंगा, तो हो सकता है वो मस्त लास्ट में संन्यास ही ले ले। तो ये सारी चीजें जो है ना ये हमें फाइनल में देखने को मिल सकती है। रहा बात कूबी का, तो कूबी एक एडमिरल बनेगा लास्ट में, ये बात मतलब मेरे को पता है, ये हो जाएगा ही, ये मैं कह दूंगा, क्योंकि एट the end सबके ड्रीम पूरे होने हैं। पर क्या पायरेट्स के ऊपर बाउंटी लगेगी, इस बात का हम गारंटी के साथ नहीं कह सकते। देखो लूफी के ऊपर से पूरा बाउंटी हट जाएगा और भी कैरेक्टर्स के ऊपर से बाउंटी हट जाएगा, उस वक्त जो है लॉ बनेगा नया जो नियम बनेगा उसके हिसाब से हो सकता है बाउंटी लगे भाई उन गलत काम करने वाले पायरेट्स के ऊपर। वो पायरेट्स जो किसी आइलैंड में जाके जबरदस्ती का दबदबा बना के रखते हैं, लूफी की तरह नहीं कि भाई बस वो प्रोटेक्ट करते हैं उस आइलैंड को। अभी जैसे कुछ पायरेट्स हैं जैसे काइडो टेरिटरी बसा के रखा था, जबरदस्ती यार राज कर रहा था, वैसे आइलैंड्स पे वैसे पायरेट्स को भगाने का काम करेगी Marine, ना कि भाई अच्छे पायरेट्स को पकड़ेगी। one piece में पायरेट्स का मतलब थोड़ा अलग होता है। देखो one piece में लुटेरे को भी कहा जाता है पायरेट, और उनको भी कहा जाता है जो लोग one piece का वर्ल्ड जो है समुद्र के रास्ते से सेल करके घूमते हैं। आज के टाइम पे अगर नोलन जिंदा रहता ना तो उसको भी पायरेट घोषित कर दिया जाता। हाँ तो खैर मुझे यही सब बात करना था। अब तुम सब जो अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, और लाइक करना सब्सक्राइब करना वो तुम्हारा मन है, प्लस कमेंट बॉक्स में टॉपिक सजेशन दे सकते हो। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।